जोडिया जोडिया एक बार सारे मिलिए जोरदार तरीके करने जैगोश कर गे बोला भारत माता की भारत माता की भारत माता की अमर शही जोडिया जोडिया के शही जोडिया के शही भारत माता की आज के इस कारिक्रम में जोकी जम्मू के इस पवित्र भूमी जोडिया जोकी शहीदूं की भूमी है बिल्कुल बार्डर के उपर यहां सन 1953 अठारा मार्ग 31 जनवरी के दिन जो हमारे वीर वलिदानियों ने देश के लिए अपनी माती भूमी के लिए अपना सर्वस्वर्पन किया ऐसे महान भावों को हम शत्षत नमन करते हैं कोटी कोटी बंदन करते हैं सलूट करते हैं हर वरश की तरह यहां जोड़ियां की इस पवित्र भूमी में आज फिर से हमें ये सुवसर यहां की समीती ने दिया जो की प्रजा परिशद मेमोरियल जो ट्रस्ट है श्रीमान दलबीर सिंग चिप जी और इनके सारे साथी सही होगी और आज के इस कारिक्रम में मेरे साथ यहां हमारे बहुत ही मान योग मार्क दर्शक स्रीमान प्रशोतम दिदीजी जी जम्मू कश्मीर सरकार में पूर्व उप मुख्य मंत्री रहे और भारतिय जनता पार्टी के हमारे शीर्शतम नेता जम्मू कश्मीर के डॉक्टर निर्वल सिंग जी कविंद्र गुपता जी कुछ देर पहले यहीं थे उनको कहीं जाना है श्रीमान राजीव शर्मा साहब जो अकनूर के विधायक रहे डॉक्टर कृशन भगत जी जो यहीं खोड चंप के विधायक थे और यहां के हमारे जिला के अध्यक्स मंडलू के अध्यक्स हमारे पार्टी के जेश्रेश कारे करता और पूर्व में एक नाम छुट गया जम कश्मीर सरकार में कूर्व मंत्री रहे बहुती तेख तरार आप सबके बहुत इप्रिये और भरतिया जरता पार्टी जमू कश्मीर के इस वकद उपाध्यक्ष के नाते से कारेकर रहें स्रीमान शामलाल शर्मा साप। और यहां तमाम सभी वरिष्ट जो भरतीира आदःटा पाटी के कारेकरता बंदू हैं जो यहां के समाजी कारेकरता हैं जो यहां के बहुत प्रभुभूद जन्हें यहां जिला परिशत बीडी सी डीडी सी पंची सरपंची मोर्चूर के कारे करता आप सभी को मेरी तरब से नमस्कार साथियों हम सब जानते हैं जम्मु कश्मीर वीरू की भूमी है और जम्मु कश्मीर के अंदर छम जोड़ियां का यह जो सीमावर्थी क्षेत्र है इसकी पहचान अपने आप में एक वीरू की पहचान के साथ जुड़ी है आज 31 जनवरी के दिन उन्नीस सो त्रेपन के उस प्रजा परशेदां दौलन में शहीद हुए अमर शहीद वर्याम सिंग जी अमर शहीद बलदेव सिंग जी अमर शहीद साइं सिंग जी अमर शहीद तिरलोक सिंग जी जी अमर शहीद बसंत राम जी नानक चल जी और अमर शहीद मेला राम जी कश्री चरणू में में प्रणाम करता हूं शत-शत नमन करता हूं वो दोर था कि जम्मू कश्मीर से बाहर जाने के लिए आपको परमट सिस्टम चाहिए होता था अगर किसी को जम्मू कश्मीर से हरीद्वार मां गंगा जी के दर्शन करने अस्नान करने कांशी मतुरा ब्रिंदावन अयोध्या द्वारिका रामेश्वरम कांशी कामकोठी अगर किसी को जम्मू कश्मीर से बाहर जाने होता था तो लखनपूर पार करने से पहले एक परमट सिस्टम था पास्पोर्ट बनाना पड़ता था और अगर किसी को जम्मू कश्मीर से बाहर मां वैशनु देवी जी के दर्शन करने श्री अमरनाची की यात्रा पर जाने श इशादारा शरीव या हजरत बल्दरगा में जाना हो तो उसको भी बाहर से आने के लिए यहां पर्मट चाहिए होता था वह पर्मट एक प्रकार की पर्मिशन थी बाहर से यहां आने की और यहां से बाहर जाने की एक देश के अंदर दो सिस्टम थे जम्मू कश्मीर से बाहर जाना और जम्मू कश्मीर के अंदर आना आपको पर्मट चाहिए पास्पोर्ट चाहिए यह कैसा निजान था कि एक देश के अंदर आदमी को एक जगा से दूसरी जगा जाना हो तो आपको पास्पोर्ट चाहिए पर्मट चाहिए उस वक्त के जो हमारे महान वीर वलिदानी थे डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी उनके साथ अटल बिहारी वाजबाई साहब लाल किशन एडवानी जी जैसे असंग के कारे करता पूरे देश से उन्हों ने अंदोलन शुरू किया इस देश के अंदर एक विधान एक प्रधान एक निशान चाहिए और सिर्फ तिरंगा जंडा यहां दो दो जंडे लगाए थे शुरूआत में तो आपको याद है साइंस कालेज के बाहर आप जाओ आज भी वो स्टूडेंट्स हमारे विद्यार्थियों के वो सहीदू का समा हां हमारे थे ईकी ति ठीद जंडा लगाते लगाते उनको कोंल का निशान बना देल एक है और जिस प्रकार यहां छोड के अंदर कोलिय चलिक से यहां हमारे दोए इसी प्रकार हमारे वासंदरभनि में इसी परकार हीरा नगर में और इसी तरह रामबन के अंदर गोलियां चली असन के हमारे वीरू ने वलिदान दिये मुझे याद है सुन्दरबानी के अंदर हमारे पूर्वज कहानी सुनाते हैं वहां उस अंदोलन में दो बेहन भाई थे मेरा राम जी उनकी बेहन जब वहां गोली चली उस वकत के हुकुमरान शेक मुहम्मद अर्दुल्ला जिनको दिल्ली के अंदर बैठे उस वकत के कॉंग्रस के हुकुमरान पंड़त जवालल नैरू की पूरी छतर छाया में वह यहां काम कर रहे थे उन्होंने आदेश दिया कि तिरंगा जंडा लगाने वालों को गोली मार दी जाए और श्री मेला राम जी जो सुंदर्वनी की अंदर थे उनके हाथ में तिरंगा जंडा और वहां तिरंगा जंडा लगाने वाले थे गोली चली वह जमीन पर गिर लहुलुहान हो गए भगदर मच गई उसी भीड में उनकी बहन भी थी उनकी बहन में उनके हाथ से तिरंगा जंडा उठाके जिस जगा पर भाई तिरंगा लगाना चाहता था उनोंने पहले तिरंगा जंडा लगाया फिर अपने भाई को अपने हाथ में उठाया ये वो अंदोलन था प्रजा परिश्ट का जो देशित में लड़ा गया जिसमें जम्मू कश्मीर के अंदर देश वगद लोग इकटे होके लड़े चाहे वो हिंदू थे या मुसल्मान थे सिख थे या इसाई थे गुजर बगरवाल थे या पहाड़ी थे दोगरे थे या देश वगद जो जज़बा रखने वाले कश्मीर और लड़ा के लोग जिनको लगा के यहां दो कानून और दो दो जंडे ये किसलिए एक देश में दो कानून एक देश में परमट एक देश में दो जंडे उस वकत के हुकमरानों की ये एक साज़िश थी कि आने वाले समय में भारत के और टुकड़े करके देश को विभाजित किया जाए जैसे 1947 में देश के टुकड़े की ये वो लोग थे उस समय सत्ता के अंदर जो उस समय हुकमतें तो कर रहे थे सत्ता में तो बैठे थे लेकर एक नमबर के कदिदार थे देश दोरहि थे देश दोरहिं के हाथ में वो सत्ताई थी तो उन्हों ने देश वगत और जिनके हाथों में ज़न्ड़े थे उनको को गोलिया लगए लेकिन जो प्रजापरशद के हमारे शूरवीर थे, जो हमारे पूरवज थे, जिन्होंने इस प्रकार से यहां कुर्बानियां दी, वो डटे रहे, हटे नहीं, देरे नहीं, डिगे नहीं, उन्होंने मुसीब्तें से ही कष्ट सहे, गोलिया खाई, जेले काटी, लेकिन देश की एकता और अखंडता के साथ समझोता नहीं, पंडित प्रेम लेर डोगरा जी हो, महराजा हरी सिंग बहादूर, जिनके साथ बहुत जुलम किया गया, ये डोगरू का, जमू कश्मीर, गिलगित, बल्टिस्तान, लद्दाख, अक्साई चिन, ये सब हमारा डोगरू का, डोगरा शासक हमारे राजाओं का ये एक अधिकार क्षित्र था, लेकिन जब महराजा हरी सिंग बहादूर ने, विले पत्र पर साइन करके, 26 सक्तूबर 1947 को, पूरे जमू कश्मीर का विले भारत के साथ किया, वो जबाला नेरू दिल्ली के अंदर, जो कांग्रेस के नेता थे, और यहाँ शेक मुहम्मद अधुल्ला थे, उन्होंने शेडेंतर किया, और महराजा हरी सिंग बहादूर जी को, जमू कश्मीर से सदा सदा के लिए बाहर कर दिए, महराजा हरी सिंग जी, जम्मू कश्मीर के विले 15 अगर्स 1947 से पहले भारत में करना चाते थे, लेकिन जवाला नेरू ने शर्द लगाई थी, कि आपको विले करने के बाद जम्मू कश्मीर से बाहर जाने पड़ेगा, महराजा साहब ने कहा, ये कुन सा कानून है, जम्मू कश्मीर हमारा है, भारत का है, और हर भारत के नागरी को ये अधीकार है कि वो कहां रहेगा, लेकिन शड़ेंत्र कारी पंडेचवाला नेरू और शेक महम्मद अब्दुल्ला ने महाराजा हरी सिंग जी के खिलावत्या चार और चमु कश्मीर की चंता के खिलाव शड़ेंत्र की और दिले नहीं होने दिया और जब 22 अक्तूबर 1947 को पाकिस्तान की सेने ने मीरपूर कोटली के अंदर हमला किया भिंबर भाग, पलंदरी, देवा, बटला, मुझफराबाद और पाकिस्तान की सेने जब बरामुला तक पहुँच गई, महम्मद मक्बूल शेरवाणी और मास्टर अब्दलाहद लोन साहब जैसे, जो हमारे वतन परस्त मुसल्मान हैं, वो खड़े होगे, हाथ रूमें तिरंगा जंडा लेके पाकिस्तानियों के खिलाव, लेकिन चवालला नहरू, और शेक महम्मद अब्दल्लाह जो थे, उनको शरब नहीं आई, वो देश के साथ कद्दारी करते रहे, आप चुकि महराजा हरी सिंग बहादुर जी की, और जो राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग के, हमारे पूजनिये दूसरे संसंग चालक थे, पूजनिये गुरु जी, गुरु ग गुलवलकर जी की और महराजा हरी सिंग बहादुर की, तो सरदार पटेल जी ने विशेश जहाज से, भोपाल से गुरु गुलवलकर जी को स्री नगर बेजा था महराजा हरी सिंग बहादुर जी के पास, और दो तिन गुरु गुलवलकर जी जो आर एसस के उस समय प्रमु लेना है तो महाराजा हरी सिंग बहादुर जी ने 26 अक्तूबर 1947 को जम्मू कश्मीर का विले भारत में कि लेकिन उसके बाद भी जब महाराजा साहब को यहां से बाहर कर दिया गया यहां शड़यंत्र कम नहीं किये नुने दो-दो जंडे दो-दो कानून और परमट सिस्टम लगा दिया तब उस वक्त के हमारे जो महान हमारे नेता थे पंडित प्रेमना डोगरा जी और महाराजा हरी सिंग बहादौर और शामा प्रसाद मुखर जी जी की दिल्ली में बैठक हुई और दिल्ली में तैय हुआ कि जम्मु कश्मीर के अंदर एक प्रचंड अंदोलन होगा और वो अंदोलन प्रजा परशिद के बैनर के तले लड़ा गया जिसमें जोडियां के भी वीरू ने अपना वलिदान दिया उस महायग्य में अपनी कुर्बानिया वो उसी प्रकार का अ जैसे जंगे आजादी का अंदोलन था जिस प्रकार हमारे देश के क्रांती कारी वीरू ने अमर शहीद चंदर शेकर आजाद भगत सिंग सुखदेव राजगरू अश्वाक उल्ला खांताते टोपे वीर सावर कर मंगल पांडे और डॉक्टर हेडगेवार जी रानी चांस बाधर और स्क्रांग affirmate दोगरा जी के नेत्रेतों में शामा प्रसाद मुखर जी जो जलसंग के अध्यक्त उनके नेत्रतों में जो न्दोलन चले ये वी उसी प्रकार का एक अण्दोलन धो देशित नाँन के लिए था भारत माता के लिए था और मान समान और स्वावी मान के साथ जम्हु कश्मीर में तिरंगा जंडा फैराने के लिए उस महा संग्राम में अपनी कुर्बानियां देने वाले सबी वीरू को हम नमन करते हैं और ये उन्हें वीरू का परिणाम है कि आज जमु कश्मीर के अंदर सिर्फ तिरंगा जंडा है और वो सारी धारें वो दो दो कानून और दो दो परमेट वो सब समाब कर दिये हमारे मानिये प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी साहब ने पांच अगस दो हजार उन्नीस वरना ये धारा 370 दो दो जंडे और दो दो कानून ये एक ऐसे निशान थे ये साजशे थी कि भुविश्य में आने वाले समय में देश का भीभाजन करने की एक और भीभाजन हो इस परकार के ये शड़ेंदर और हमारे पूर्वज्य जानते थे इसलिए हमारे पूर्वज्यों ने 1953 से लेके इस परकार की एजिटेशन किये ये हमारे लिए सोभागे की बात है कि आज मी हमारे नोजवानों के रगु में दोड़ने वाला खून करांती कारी खून है हमारे जमू कश्मीर का बच्चा बच्चा देश्वगत है हमारे जमू कश्मीर के बच्चे बच्चे के दिल में देश्वगती का जजबा है जम्मु कश्मीर का बच्चा-बच्चा अपने तिरंगे जंडे और अपनी भारत माता से अटूट अथा प्यार करता है यही हमारे पुर्वजु ने यही हमारे बलिदानियों ने हमें सिखाया है यह हमारी धरोहर है इसको हमको संजो के रखना है में आज के इस पावन दिन अपने उन महान स्वतनतरता सेनानियों उन बलिदानियों उन प्रजापरशद के अंदोलनकारियों को नमन करता हूं शद्शद्शद नमन करता हूं जिनों ने अपने सब कुछ त्याग कर अपने सब सुख, सुविदय, परिवार, सब त्याग करके देशित में तिरंगे जंडे की खातिर अपने बलिदान दिये और चेले कर, तब उनी के बलिदानों से, उनी की त्याग तपस्या के कारण, आज हम यहाँ कड़े हैं, मैं ऐसे महान कुरांतिकारी विचारूं के हमारे पूरवजों और वलिदानियों को नमन करता हूँ मैं नमन करता हूँ भारतिय सेना के जवानों को जमू कश्मीर पुलीस के जवानों को SSB, ITBP, BSF, CRPF, Assam Rifles SPOs, VDCs के लोगों को जिनों ने अपने अदमे साहज, शोर या प्राक्रम और भलिदान के दम पर देश की स्वतनतरता को मजबूत दी जिनों ने सीने पर गॉलियां घाई और देश का तिरंगा धंडा हमेशा बुलंद रखा मेरे नोजवानों, मेरे साथियों, मेरे दोस्तों ये चुनोतियां, ये चैलेंजिस खतम नहीं हुए हैं हमारे आस बडोस में, हमारे भगल में दो ऐसे पडोसी मुलत हैं जो हमेशा हमारे लिए खुरापाती चाले चलते हैं एक तरफ पाकिस्तान है और दूसरी तरफ चीन है ये हमेशा हमारे देश के खिलाफ शड़ेंतर करते हैं लेकिन जब तक एक एक देश भगात इस देश के अंदर है वो सेना का जवान हो, वो हमारे परामिलिटरी फोर्सिस के जवान हो वो जमू कश्मीर पुलीस के जवाद वीर हो वो या इस देश के वतन परस्त, हुबल वतनी का जजबा रखने वाले यहां के लोग हो, हमारे देश का कोई बालबाका नहीं कर सकता लेकिन हमकों सजग रहना है, अलाट रहना है और हमेशा अपने देश के लिए अपनी मात्री भूमी जलिए कारे करना है हमारे देश के पूर प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजबाई साहब ने कहा था उन्होंने कहा था भारत कोई मिटी का टुकड़ा नहीं है यह देश, हमारा भारत, यह कोई मिटी का टुकड़ा नहीं है यह जीता जाकता राष्ट पुरश है इसका कंकर कंकर शंकर है ये अरपन की भूमी है ये तर्पन की भूमी है हम जिएंगे तो इसके लिए और हम मरेंगे तो इसके लिए और मरने के बाद गंगा जल में प्रवाहित गंगा नदी में हमारी हड़ियों को अगर कोई आवास कान लगाकर आवास सुनेगा तो उनकी आवास भी आएगी भारत माता की जैजेकार करती यह देश हमारी पुन्य भूमी हमारी मात्री भूमी है हमारी कर्म भूमी है इसलिए हमने अपने देश अपनी मात्री भूमी के लिए सदेव सेवा भाव से कारे करना है एक सेनिक की तरह काम करना है जिसके लिए अपना देश सर्वो परी होता है मैं आज के इस दिन आपने महान शहीद वीरों को नमन करते हुए उन्हें स्रधांजली देते हुए बस इतना ही कहूंगा कि हमको हमेशा अपने देश के लिए अपने जंडे के लिए हमेशा सेनिक पर के काम करना चाहिए जो हमारे पूरवुजु में हमें सिखाया है जैहिन ज झाल